तो हमें पहला प्रश्न दिया गया है कि zero to pi by two x square sine x d x. खंडसा समाकलन का सूत्र का उपयोग करना है क्योंकि ये दो अलग अलग फलनों के गुणनफल के रूप में है। जैसा कि आपको पता है कि हमने आई लेट ये फार्मूलेशन या फार्मूला या ट्रिक पढ़ा है कि जो फलन पहले आता है उसे प्रथम फलन, जो फलन बाद में आ रहा है उसे द्वितीय फलन मानेंगे। जैसा कि मतलब आई का मतलब है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन, प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन, एल का मतलब है लॉगरिथमिक फ़ंक्शन, ऐसा फ़ंक्शन जिसमें लॉग वाला हो, A algebraic function, T trigonometric function और ई एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन। तो ये जो एक्स स्क्वायर है ये अल्जेब्रिक फ़ंक्शन है, ये ए पहले आ रहा है और फिर साइन एक्स ये ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन है, टी बाद में आ रहा है, तो इसे हम दूसरा फलन मानेंगे। अब इसका आगे हम समाकलन करेंगे। तो माना कि I equal to x square sine x d x, पहले हम इसे सरल कर लेते हैं फिर लिमिट अप्लाई कर देंगे। तो ये प्रथम फलन, ये द्वितीय फलन, और जैसा कि आपको पता है कि integration u v d x equal to u integration v d x minus d by d x of u integration v d x और फिर पूरे का इंटीग्रेशन डी एक्स। इस प्रकार हम इसे सरल करते हैं। तो इसे जब हम आगे सरल करेंगे तो मिल जाएगा प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण पहले फलन का अवकलन दूसरे फलन का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन। एक्स स्क्वायर साइन को इंटीग्रेट करेंगे तो मिल जाएगा माइनस कॉस एक्स माइनस, इसको सरल करेंगे तो मिल जाएगा टू एक्स, साइन एक्स को अगेन माइनस कॉस एक्स, तो माइनस और minus plus cos x d x. इसमें फिर से खंडसा समाकलन का उपयोग करेंगे तो ये मिल गया minus x square cos x plus two x cos x d x. फिर से ये प्रथम फलन और ये द्वितीय फलन सरल करेंगे, minus x square cos x plus two, प्रथम फलन एक्स दूसरे फलन का समाकलन ऋण प्रथम फलन का अवकलन दूसरे का समाकलन और फिर इस पूरे फलन का समाकलन, minus x square cos x plus two, cos x का समाकलन करेंगे मिल जाएगा साइन एक्स, तो ये एक्स साइन एक्स ये करेंगे मिल जाएगा वन और one into cos x, cos x का फिर से sine x d x, minus x square cos x plus two into x sine x और साइन एक्स का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स, तो माइनस और माइनस प्लस कॉस एक्स, ये हमें मिल चुका है। तो इस प्रकार हम इसे लिख सकते हैं minus x square cos x plus two x sine x plus two cos x. तो ये मान हमें मिला है integration x square sine x d x का। अब इसमें हम लिमिट अप्लाई कर देते हैं, तो zero to pi by two x square sine x d x, इसी को हमने सॉल्व करके ये लाया था इस फलन को। तो minus x square cos x plus two x sine x plus two cos x, इसमें लिमिट अप्लाई हो जाएगा zero to pi, zero to pi by two है ये लिमिट जो है वो zero to pi by two है। आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा, पहले x के स्थान पर हमें पाई बाई टू रखना है, पाई बाई टू का square it means pi by four, pi square by four, फिर cos pi by two plus two into x तो मिल जाएगा पाई, फिर sine pi by two plus two cos x, x के स्थान पर पाई बाई टू, फिर माइनस साइन, माइनस के बाद ये माइनस प्लस जीरो, तो जीरो इंटू समथिंग जीरो, फिर माइनस और प्लस माइनस, ये भी टू इंटू जीरो जीरो, फिर minus two into cos zero minus pi square by four cos pi by two zero plus pi sine pi by two one cos pi by two zero, ये जीरो जीरो और फिर ये minus two cos zero one, ये टर्म जीरो, ये टर्म जीरो, तो और ये मिल रहा है टू, तो अल्टीमेटली आपको मिल रहा है पाई माइनस टू। तो इस प्रकार zero to pi by two x square sine x d x equal to आपको मिल रहा है पाई माइनस टू, और यही हमें सरल करने के लिए कहा गया था। इसमें अगला प्रश्न दिया गया है one to two x log x d x. तो पहले हम समाकलन को सरल करेंगे और उसके बाद में हम बाद में लिमिट अप्लाई कर देंगे। तो I let वाले कंडीशन में लॉगरिथमिक फंक्शन जो है फर्स्ट फंक्शन बनेगा और x जो है ये सेकंड फंक्शन बनेगा। प्रथम फलन दूसरे फलन का समाकलन ऋण पहले फलन का अवकलन, दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे पद का समाकलन। दिया गया log x, x का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू, फिर integration sign d x, d by d x of log x, ये मिल जाएगा वन बाई एक्स और x का आपको मिल जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू और फिर ये डी एक्स। सॉल्व करेंगे तो ये एक्स स्क्वायर बाई टू और फिर log x minus one by two, ये x और यहाँ से एक x cancel, तो ये x dx। Solve करेंगे तो मिल जाएगा x square by two log x minus one by two into x square by two. तो इस प्रकार आप लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर बाई टू को आप उभयनिष्ठ निकाल लें तो आपको मिल जाएगा log x minus one by two, ये आई का मान है। तो अब हम limit integration one to two x log x d x का मान निकालते हैं। यहाँ पर हमने इन फलनों का समाकलन किया है और अब इसमें हमें लिमिट अप्लाई करनी है। तो ये x square by two log x minus one by two, इसमें लिमिट वन टू टू, इसे हमें आगे सरल करना है। तो पहले x के स्थान पर टू रखेंगे, टू का square four, four by two, two, फिर log two minus one by two, फिर माइनस x के स्थान पर एक रखेंगे, एक बटे दो, फिर log एक ऋण एक बटे दो, log एक शून्य होता है तो ये टू log टू और टू और टू कैंसिल होकर अल्टीमेटली यहाँ पे मिल जाएगा वन, फिर माइनस ये तो मिल गया zero, one by two, one by two, one by four और माइनस और minus plus one by four, minus one plus one by four आपको मिल जाएगा माइनस थ्री बाई फोर। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं integration one to two x log x d x equal to two log two minus three by four. तो ये समाकलन हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है integration one to two x minus one upon x square e का पावर एक्स डी एक्स, ये हमें सरल करना है। तो माना कि I equal to है integration one minus x upon x square e का पावर एक्स डी एक्स। पहले इसे सरल करते हैं, तो इसे आप लिख सकते हैं x upon x square minus one by x square into e का पावर एक्स डी एक्स, और इस यदि इसे और सरल करेंगे तो मिल जाएगा one by x minus one by x square e का पावर एक्स डी एक्स।
मान लेते हैं कि ये जो है f of x plus f dash of x ये है, जहां f of x equal to one by x और इसका जब आप अवकलन करेंगे तो इसे हम लिखते हैं एफ डैश एक्स और ये आपको मिल जाएगा minus one by x square. और जैसा कि आप जानते हैं कि integration f of x plus f dash of x e का power x d x equal to e का power x into f of x, ये निरसन नियम है, कैंसिलेशन लॉ। इसका उपयोग करेंगे तो इस दिए गए फलन का समाकलन e का power x f of x अर्थात e का पावर x upon x ये हमें मिल जाएगा। तो इस प्रकार आपको मिल रहा है i equal to e का पावर x upon x। तो अब हम इसमें लिमिट अप्लाई कर देते हैं one to two x minus one upon x square to e का power x d x equal to e का पावर x upon x और इसमें लिमिट वन टू टू। तो ये आपको मिल जाएगा e का power two upon two minus e का power one upon one. Solve करने पर आपको अल्टीमेटली मिलेगा e square upon two minus e, या फिर integration one to two x minus one upon x square e का power x d x equal to आपको मिलने वाला है e e by two minus one. तो ये इस फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है integration from zero to one by root two sine inverse x upon one minus x square whole power three by two d x. तो इसे सरल करने के लिए हम मान करके चलते हैं कि ये जो दिया गया फलन है इसे ये i है, i equal to integration from zero to one by root two sine inverse x upon one minus x square whole power three by two d x. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। अब यहां पर हम प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे और साइन इनवर्स एक्स को हम t मान करके चलेंगे। मान लेते हैं कि समीकरण दो है। तो x equal to sine t मिल जाएगा इसको सॉल्व करने पर, x equal to sine t। मान लेते हैं कि यह समीकरण तीन है। दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा dx equal to cos t dt। तो sine inverse x equal to t दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा one upon square root over one minus x square sine inverse x का, और फिर ये dx equal to d t। अब यदि इसे आगे सरल करें और ये है dx upon one minus x square whole power है वन बाई टू। और यदि आप दोनों पक्षों में वन माइनस एक्स स्क्वायर का गुणा कर दें, भाग कर दें दोनों पक्षों में, दोनों पदों पर, तो ये हमें कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। इसे सरल करेंगे तो मिल जाएगा, देखिए इन दोनों का आधार समान है, गुणा कर देंगे तो मिल जाएगा dx upon dx upon one minus x square whole power three by two. आधार समान है, गुणा करने पर घात जुड़ जाएगा one by two plus one तो मिल जाएगा थ्री बाई टू। फिर ये equal to d t upon one minus x square. तो अब यदि आप इसे ध्यान से देखें तो ये d x upon one minus x square whole power three by two है। ये इसके स्थान पर आप लिख सकते हैं d t one minus x square, और एक्स स्क्वायर जो है इसके स्थान पर आप लिख सकते हैं साइन स्क्वायर टी। एक्स स्क्वायर करेंगे तो दोनों पक्षों का वर्ग करेंगे तो एक्स स्क्वायर और ये साइन स्क्वायर टी। तो हम यहाँ पर इसे हटा करके लिख रहे हैं साइन स्क्वायर टी। अब साइन स्क्वायर टी को one minus sine square t है तो वो मिल जाएगा कॉस स्क्वायर टी। तो ये लिख रहे हैं d x upon one minus x square whole power three by two equal to d t upon cos square t. मान लेते हैं कि ये समीकरण चार है। अब चूंकि चर का परिवर्तन कर रहे हैं, x का t बना रहे हैं, तो ये जो लिमिट है ये x के लिए x equal to zero to x equal to one by root two. अब हमें इसके लिए t के लिए निकालना है। तो देखिए जब x का मान जीरो था, x का मान जीरो था तो साइन इनवर्स जीरो अर्थात साइन के टेबल में जीरो कितने डिग्री के लिए आता है या कितने रेडियन के लिए आता है, तो जीरो रेडियन के लिए, तो t equal to हमें मिल जाएगा जीरो। तो इसे लिखते हैं कि जब x equal to zero होगा तब sine t equal to zero मिल जाएगा यहां से। तो इसका मतलब ये कि t equal to zero radian, और जब x equal to one by root two तब sine t equal to one by root two मिल जाएगा, और साइन फोर्टी फाइव डिग्री या फिर पाई बाई फोर रेडियन का मान वन बाई रूट टू होता है। तो यहां से आप लिखेंगे t equal to pi by four radian. तो इन मानों को समीकरण एक में रख देंगे। समीकरण एक में मानों को रखने पर तो हमें मिल जाएगा I equal to, limit change हो गया है zero to pi by four, ये zero to pi by four. Sine inverse x, sine inverse के स्थान पर हम लिख रहे हैं t, और d x upon one minus x square whole power three by two, ये हम लिखेंगे d t upon cos square t. तो ये डी टी और ये कॉस स्क्वायर टी।
आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा ज़ीरो टू ये पाई बाई फोर है और फिर ये t into sec square t d t. अब t को प्रथम फलन और सेक स्क्वायर टी को द्वितीय फलन मान करके आगे हम खंडसा समाकलन का उपयोग करके सरल करेंगे। तो माना कि I one equal to है integration t into sec square t d t. यहाँ पर हम बिना लिमिट लगाए पहले सॉल्व करेंगे, फिर बाद में हम लिमिट लगाएँगे। तो यहाँ पर ये प्रथम फलन मान रहे हैं और सेक स्क्वायर टी को द्वितीय फलन मान रहे हैं। तो खंडसा समाकलन का सूत्र का उपयोग करेंगे तो ये पहला फलन, दूसरे फलन का समाकलन तो sec square t d t, फिर माइनस पहले फलन का अवकलन, दूसरे फलन का समाकलन और फिर पूरे फलन का समाकलन। तो इसे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा t और सेक स्क्वायर टी का समाकलन मिल जाएगा टेन टी, फिर minus d t by d t one मिल जाएगा और फिर sec square t d t का टेन टी और फिर ये डी टी। आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा t into tan t minus log of log of sec t. तो ये हमें I one का मान मिला है। अब I equal to limit apply कर देते हैं तो मिल जाएगा t into tan t minus log of sec t, ये zero to pi by four है। टी के स्थान पर पहले पाई बाई फोर रखेंगे, फिर माइनस साइन लगा करके टी के स्थान पर ज़ीरो रख करके आगे सॉल्व करेंगे। तो पहली वैल्यू पाई बाई फोर, तो ये pi by four into tan pi by four, फिर minus log sec pi by four, ये पहली, फिर माइनस साइन, ज़ीरो के साथ किसी भी पद का गुणा करेंगे तो ज़ीरो मिल जाएगा, तो ये ज़ीरो, फिर माइनस हम आगे लिख नहीं रहे, फिर log of sec zero, sec zero one मिलता है और ये मान हमें देगा लॉग वन, और लॉग वन होता है ज़ीरो, तो ये पूरा पद ज़ीरो हो गया। Pi by four log pi by four tan pi by four की जो वैल्यू होती है वो वन होती है, तो ये वन फिर minus log sec of pi by four, तो ये मिल जाएगा रूट टू और आगे सभी पद शून्य है। तो इस प्रकार हमें जो फलन दिया गया था उसका समाकलन हमें प्राप्त हो रहा है pi by four minus log square root two, या फिर इसे आप लिख सकते हैं pi by four minus one by two log two. तो ये दिए गए फलन का समाकलन है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।